Everyone, welcome to ias point. This is Shivani Saxena. Hope you are very well. So guys, आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं 16 चैप्टर का पार्ट नंबर 2 और आई थिंक आपको पार्ट नंबर 1 के बारे में काफ़ी अच्छे से पता होगा और आपने वीडियो का एंड तक देखा भी होगा। अगर कोई भी डाउट रहता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में उसको क्लियर कर सकते हैं कभी भी। सो, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है अभिलंब। आखिर अभिलंब होता क्या है, इसके बारे में बात करेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में आप किसी भी एग्जाम में पूछा जाता है तो आपको पता रहना चाहिए इजीली कि अभिलंब होता क्या है। तो आपको पता है कि जब भी कोई जो प्रकाश होता है, प्रकाश किसी बिंदु पर किसी भी तल को टकरा रही है तो क्या होगा, टकराने के बाद जो आपतन किरण है और जो परावर्तित किरण है, तो क्या होगा, दोनों के बीच एक पॉइंट बन रहा है। ठीक है, ये आपको समझ लेना है, दोनों के बीच में एक पॉइंट बन रहा है। यहाँ पे पॉइंट कैसे बन रहा है, ये यहाँ पे इस तरीके से ये जो पॉइंट है ये आपका ऐसे पॉइंट बन रहा है, ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। और पॉइंट के बीच में जो क्या है, ये यहाँ पे अभिलंब है, तो इसको हम अभिलंब बोल रहे हैं, ये आपको ध्यान रखना है। ये क्या हुआ, बिंदु क्या हुआ, आपतित हुआ, मतलब सीधी रेखा जिसे हम अभिलंब बोल रहे हैं। सीधी रेखा कैसे आ रही है, इस तरीके से ये जो रेखा है वो सीधी रेखा है और इसे ही हम लोग क्या बोल रहे हैं, अभिलंब बोल रहे हैं। ये आपको ध्यान रखना है। देन आपको यहाँ पे ये भी समझ लेना है कि जो भी आपतन कोण है और जो परावर्तन कोण है उसका जो मान होता है वो बिल्कुल इक्वल होता है, बराबर होता है। इसके बारे में मैंने आपको कल भी बताया था और मैं आज फिर से रिपीट कर रही हूँ, आपको भी नोट कर लेना चाहिए। मैं भी अगर फिर भी कोई भी डाउट रहता है तो प्लीज़ आप उसे इजीली कमेंट बॉक्स में क्लियर कर सकते हैं। आपको पता है अगर जो आपतन कोण है, अगर आपतन कोण आपका 60 डिग्री होगा, ठीक है, आपतन कोण कितना है आपका 60 डिग्री है। अब क्या होगा, जो अगर फिर आपतन कोण 60 डिग्री होगा तो परावर्तन कोण भी आपका क्या होगा, 60 डिग्री ही होगा, मतलब बराबर ही होगा। मैंने अभी आपको बताया अगर वो 45 डिग्री होगा तो आपका आपतन 45 डिग्री है तो परावर्तन भी आपका 45 डिग्री ही होगा। ये आपको यहाँ पे समझ लेना है और अगर कोई भी डाउट रहता है तो आप उसे कमेंट बॉक्स में क्लियर कर सकते हैं। आपतन कोण जो होता है वो सदैव परावर्तन कोण के बराबर होता है और इसे हम परावर्तन का क्या बोलते हैं, नियम बोलते हैं। आप इसे यहाँ पे देख भी पा रहे हैं, काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, तो इस फैक्ट को आपको नोट कर लेना है। अब आपको ये भी समझ लेना है कि आपतन कोण क्या होता है। आपको काफी अच्छे से पता होगा और आपको ये यहाँ पे सारी बातें ध्यान रखनी है कि इसमें बहुत सारी जो चीज़ें होती है ना, काफ़ी सारे पॉइंट इसमें ऐसे हैं जो काफ़ी इम्पोर्टेंट हैं।
और इसीलिए आपको वीडियो को एंड तक देखना है। जैसे वर्ड आया है यहाँ पे आपतन कोण, तो आपतन कोण क्या हुआ इसमें, जो अभिलंब है, अभिलंब के साथ आने वाली जो भी किरणें हैं जो कोण बना रही हैं, ठीक है। अब जो यहाँ पे कोण बना रही है ना, तो उसे हम बोलते हैं आपतन कोण। अभिलंब के साथ परिवर्तन कोण जो होता है, जिस कोण का जो निर्माण करती है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, परावर्तन कोण बोलते हैं। ये यहाँ पे आपको समझ लेना है। अगर कोई भी डाउट रहता है तो आप उसे कमेंट बॉक्स में क्लियर कर सकते हैं।
ये फ़ोटो भेजा
ओके, अब आता है आपका यहाँ पे कुछ आपका फैक्ट दे रखा है, कुछ पॉइंट यहाँ पे लाइन दे रखी है कि आपतित किरण आपतन बिंदु पर अभिलंब तथा परावर्तित किरण ये सभी एक तल में होते हैं।
तुझे चिढ़ा रही है। सेम से टॉप पहन रखा सेम से कपड़े हैं।
आखिर इसके कहने का मतलब क्या हुआ यहाँ पे, ये आपको यहाँ पे समझ लेना है। अगर मैं आपको बताऊं, जैसे कि आपका हो गया आपतित किरण, तो आपतित किरण हो गया आपका कि जो परावर्तन होने के बाद जो भी किरणें हैं, पहले तो मतलब वो जा रही है उसी दिशा में, वो क्या हो रही है, रिटर्न हो रही है, मतलब आई और उसी के बाद में उसी दिशा में वो रिटर्न हो गई, तो क्या हुआ, ये आपका आपतित किरण हो गया। अगर बात करें कि आपतन बिंदु क्या होता है, तो आपतन बिंदु के बारे में आपको पता चलेगा, वह बिंदु जिस पे आने वाली जो भी किरणें हैं वो मिट कर रही हैं, तो वो हो गया आपका आपतन बिंदु। अगर बात करें अभिलंब की, तो मैंने आपको बताया कि अभिलंब क्या होता है। ये क्या हुआ, ये आपका सीधी रेखा में कौन है, ये हो गया आपका अभिलंब। ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। आपको ये भी यहाँ पे ध्यान रखना है जो अभिलंब बन रहा है वो कैसे बन रहा है। जो आपका आपका बिंदु है अभिलंब जो है वो परिवर्तित किरण में एक तरीके से सभी एक ही तल में प्रेजेंट है, मतलब आपतित किरण, आपतन बिंदु और आपका अभिलंब, ये तीनों क्या हैं, एक ही तल में प्रेजेंट हैं। ये आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छे से समझ लेना है। देन आपको यहाँ पे ये भी समझ लेना है कि अगर आपके सामने, आपको इसका एग्जाम्पल बताती हूँ, काफ़ी अच्छा खासा एग्जाम्पल है, अगर आप इसको काफ़ी इजीली करते हैं तो आपको काफ़ी अच्छे से समझ आएगा। आपको पता है कि आप क्या करते हैं, अगर आपके सामने एक मिनर को रखा जाता है और उस मिनर के सामने एक दीवार होती है, मतलब धरातल पे आपने एक मिनर को रखा, ठीक है, रख दिया, उसके सामने एक दीवार है, ये आपको यहाँ पे समझ लेना है। अब उसके बाद से होगा क्या कि अगर आप मिरर को एक एंगल से टॉर्च मारते हैं तो आप देखेंगे जो प्रकाश है वो क्या करेगा, वो दीवार पे जाके गिरेगा। ऑब्वियसली सी बात है, तब आप उसको टॉर्च मारेंगे तो वो दीवार पे जाके ही गिरेगा, डायरेक्ट आपका मिरर पे नहीं जाने वाला है। ये आपको ध्यान रखना है। अब जो आपतन किरण है आपका, जो भी परावर्तित किरणें हैं, दोनों एक कोण के हैं, मतलब जितने एंगल से कोण आ रहा है उतनी ही एंगल से वो जो कोण है वो वापस जा रहा है।
देख लो घुस जाओ इसमें।
आपको पता है कि अब आपको यहाँ पे ये समझ लेना है कि अभिलंब क्या होता है। वैसे तो मैंने आपको बताया अभिलंब के बारे में, लेकिन फिर भी आपको यहाँ पे जान लेना है अभिलंब के बारे में। आपको पता है कि वह बिंदु जिस बिंदु पे प्रकाश क्या हो रहा है, परिवर्तित हो रहा है, बिंदु जिसे हम अभिलंब कह रहे हैं, क्या बोल रहे हैं, अभिलंब कह रहे हैं, और ये तीनों एक ही दिशा में हैं।
ये भी यहाँ पे आपको समझ आया। अब आपको यहाँ पे जान लेना है कि आपका ये पार्श्व परिवर्तन क्या होता है। इससे पहले मैं आपको बताऊं, जैसे कि जो समतल दर्पण है, समतल दर्पण से अपना चेहरा आप किसी परिवर्तन में देख पा रहे हैं, तो अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन पुट अप हुआ तो आप क्या बोलेंगे कि अगर हम चेहरा क्या हुआ समतल दर्पण से हम अपने चेहरे को मिरर में देख पा रहे हैं, तो किस परिवर्तन के कारण देख पा रहे हैं, नियमित परिवर्तन के कारण। ये आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छे से समझ आ गया होगा। आपको पता है जो नियमित परिवर्तन के कारण ही जो हम अपना फेस है, फेस अपने को आईने में, मिरर में देख पाते हैं। मिरर में जिस प्रकार से जो पिक्चर क्रिएट होती है उसे हम आभासी बोलते हैं, वास्तविक बिल्कुल नहीं बोलते हैं। ये आपको काफ़ी अच्छे से ध्यान रखना है। जितना भी ऑब्जेक्ट मिलके दूरी करती है, मतलब कोई भी मिरर के सामने कोई भी वस्तु है वो इतनी दूरी पे रखी है तो वो आपकी इतनी दूरी पे ही वो आपको शो होगी।
हाँ बंद कर रहे हैं।
ये आपको यहाँ पे समझ लेना है, मतलब प्रतीत होगा कि इतना डिस्टेंस है इसमें, उतना ही डिस्टेंस आपका रहेगा। अब जो भी कि दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब की वस्तु का बायां भाग दाईं ओर और दायां भाग बाईं ओर दिखाई पड़ता है, ये परिघटना पार्श्व परिवर्तन कहलाती है। मतलब समझने, काफ़ी अच्छे से समझाने का तरीका है मेरा, और मैं काफ़ी अच्छे से समझाने की कोशिश कर रही हूँ, समझने की प्लीज़ कोशिश करिएगा आप भी। आपको पता है कि आप मिरर में आपने लेफ्ट हैंड, आपने रियल में क्या करा, वास्तविक में आपने अपना राइट हैंड रेस किया, तो आपने तो राइट हैंड वास्तविक में रेस किया है, लेकिन आप अगर उसी को आप देखते हैं मिरर में तो मिरर में आपको शो होगा कि आपने लेफ्ट हैंड को रेस किया है। अगर आप लेफ्ट करते हैं तो आपको क्या शो होगा कि आपने कौन सा हैंड रेस किया है, आपने हैंड रेस किया है राइट। तो ये जो आपकी परिघटना, ये जो आपका प्रोसेस है, इस प्रोसेस को ही हम पार्श्व परिवर्तन बोल रहे हैं। ओके, आज की वीडियो में हमने काफ़ी कुछ टॉपिक काफ़ी अच्छे से जानने की कोशिश करी है। जैसे हमने जाना कि अभिलंब क्या होता है, ठीक है, अभिलंब के बारे में हमने काफ़ी अच्छे से बात करी। देन हमने बात करी परावर्तन के बारे में, नियमित परावर्तन हम किसे बोलते हैं, अगर हम अपने फेस को मिरर में देखते हैं तो वो किसके कारण देख पा रहे हैं, नियमित परावर्तन के कारण। अगर वो किस तरीके की वस्तु को क्रिएट करता है तो वो आभासी को क्रिएट करता है, वास्तविक को नहीं करता है। परावर्तित, आपतित किरण, आपतन बिंदु, अभिलंब और आपका परिवर्तित किरण है, ये क्या होता है इसके बारे में मैंने आपको काफ़ी अच्छे से समझाया। कोई भी डाउट रहता है ना, पूरी वीडियो को एंड तक देखना, नहीं समझ आता है तो वन टाइम, सेकंड टाइम, आप इसको थ्री टाइम्स भी देख सकते हैं। तो आप इसको पहले वीडियो को अच्छे से देखें। कोई भी डाउट रहता है, एक्स वाई जेड कोई भी डाउट है तो आप उसे कमेंट बॉक्स में तुरंत क्लियर कर, तुरंत आपको क्लियर करना है। और एक बात और बोलनी थी कि आप तब भी पढ़ते हैं ना, काफ़ी अच्छे से पढ़िए, और पढ़ने के बाद में आप किसी से डिस्कशन कर सकते हैं, अपनी सिस्टर से, ब्रो से, मम्मा से, पापा से, किसी से भी आप ये बात बोल दीजिए। I know कि किसी को समझ नहीं आएगा कि आप बोल क्या रहे हो, ठीक है। अब ये मत सोचिए कि सिस्टर छोटी है तो मैं उससे डिस्कशन नहीं कर सकता हूँ या नहीं, नहीं कर सकती हूँ, उसे नहीं समझ आएगा, लेकिन आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। आप उसके सामने बोलिए कि ये आपतन बिंदु होता है, अभिलंब हम इसे बोलते हैं, और जो बिंदु होता है ये इस तरीके से करेक्ट होता है, हम मिरर में अपने जो फेस को देख पाते हैं, किस परिवर्तन के कारण देख पाते हैं, सारी बातें आप अपनी सिस्टर के सामने बोल दीजिए, आपका रिवीजन बहुत ही अच्छा होगा, बहुत ही अच्छा रिवीजन होगा। एक फैक्ट बताती हूँ आपको कि अगर आपने बहुत अच्छे से पढ़ा है, सब कुछ बहुत अच्छे से पढ़ा है, लेकिन एग्जाम से पहले आपने रिवीजन नहीं किया है, तो रिवीजन नहीं करने के बाद में जो आपका याद करो ना वो सिर्फ सिक्सटी परसेंट ही रह जाएगा, फोर्टी परसेंट डिपेंड करता है आपके रिवीजन पे। इसीलिए आप प्रैक्टिस करते जाइए, आप एग्जाम में भी काफ़ी अच्छा करेंगे। तो इसीलिए वीडियो को एंड तक देखिए, एंड वीडियो पसंद आता है ना आप इसे लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। So thank you so much, bye bye, take care.